हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to cook with NK. आज मैं आपके साथ paneer masala की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये रेसिपी आपने पहले कभी ट्राई नहीं की होगी। ये रेसिपी बिल्कुल आसान और सिंपल है, तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन या कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख देंगे। तकरीबन एक बड़ा चम्मच जितना तेल डाल देंगे और उसके बाद स्लाइसेस में कट की हुई प्याज उसमें डाल देंगे। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइसेस में कट करके यूज़ किया है और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद उसमें पाँच से छः जितने लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और एक इंच का अदरक का टुकड़ा डाल देंगे और दो से तीन जितनी हरी मिर्च भी उसमें डाल देंगे और उसमें एक बड़ा चम्मच जितना मगज के बीज भी डाल देंगे। अब ये सारी चीज़ें प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे और उसके बाद दो से तीन जितने टमाटर उसमें डाल देंगे और उसे भी अच्छी तरह से उसमें भून लेंगे। तो अभी टमाटर भी अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और उसे ठंडा होने के बाद पीस लेंगे। और उसके बाद एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच जितना तेल डालकर उसे अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। और तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद उसमें बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट कर यूज़ किया है। प्याज को अच्छी तरह से कैरेमलाइज करेंगे और उसके बाद दो बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। अभी इन सारे मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे। मसाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। अभी मसाले में थोड़ा सा पानी डालकर उसे अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। उसके बाद उसमें हमने जो प्याज टमाटर की प्यूरी बनाकर रखी हुई है वो डाल देंगे और उसे भी मसाले के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे और अच्छी तरह से उसे भून लेंगे। उसके बाद उसमें आधा कप पानी डाल देंगे और उसके बाद उसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे। पानी को अच्छी तरह से उबलने देंगे और उसके बाद उसमें paneer डाल देंगे। तो अभी अच्छी तरह से पानी उबल चुका है। अब उसमें हम paneer डाल देंगे। आपको जितनी ग्रेवी गाढ़ी रखनी है या पतली रखनी है उसके हिसाब से आप उसमें पानी ऐड करिएगा।
और paneer डालने के बाद उसे ढक देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए उसे मीडियम फ्लेम पे कुक कर लेंगे। तो अभी हमारा टेस्टी सा paneer masala बनके तैयार है और उसकी ग्रेवी भी कितनी टेस्टी बनके तैयार हुई है, ये देखिए। और इसे बनाना भी कितना सिंपल और आसान है, घर के ही मसालों से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।